जब आप मेहनत कर रहे होते हैं ना, वो मेहनत किसी को दिखाई नहीं देती। brand लेना चाहते हैं तो पहले व्यापार शुरू ना करें, पहले उस पर मानहानि का दावा करके उससे बहुत अधिक पैसा भी ले सकते हैं। किस तरह से trademark का रजिस्ट्रेशन कराया जाना चाहिए किसी भी व्यापार को शुरू करने से पहले। दोस्तों, मान लो आप ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करने गए, तो अब ड्राइविंग लाइसेंस का जो अथॉरिटी इंस्पेक्टर है उसने आपसे ये प्रश्न किया कि क्या आपको गाड़ी चलाना आता है। अब आपका जवाब क्या होगा, पहले तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ। अब आपके जवाब के आधार पर इंस्पेक्टर क्या जवाब देगा, आपको लाइसेंस देगा नहीं देगा, इसके बारे में इस वीडियो के बीच में आपको बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर amit maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं mettas overseas limited company का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी और डीलरशिप शोरूम है और हम एक्सपोर्ट भी करते हैं। कैसे हमारा brand लार्ज स्केल तक पहुंच पाया, इस विषय पर आज हम बात करने वाले हैं। जब भी हम किसी brand की बात करते हैं ना, तो मन में एक इमेज क्रिएट होती है कि बहुत बड़ी कंपनी होगी, बहुत बड़ा नाम होगा, बड़ा फेमस नेम होगा, है ना। लेकिन ये brand बना कैसे, इसकी तैयारी हुई कैसे और कैसे एक साधारण सा नाम एक brand के रूप में, एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री के रूप में बढ़कर आगे आ गया। आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं कि how to register a brand. एक सामान्य नाम को brand के रूप में रजिस्टर करके कैसे अपनी गुडविल को बढ़ाते हुए, अपने कानूनी नियमों का पालन करते हुए एक ऐसा राइट बनाया जाए कि हम ग्लोबल business कर सकें और कोई व्यक्ति हमारे नाम का इस्तेमाल हमारी पावर के बिना ना कर सके। जब तक हम उसको अलाउ ना करें तब तक हमारे नाम का इस्तेमाल कर ही ना पाए। उसके लिए जरूरी है brand को पहले ठीक से समझने की। जनरली आपने किसी भी brand के साथ दो चीजें लगी हुई देखी होंगी, या तो लिखा होगा टीएम, नाम लिखा हुआ है ऊपर, सपोज एक एक्स वाई जेड brand है, ऊपर लिखा है टीएम, या राउंड सर्कल में लिखा होगा आर, मतलब रजिस्टर्ड। पहले इसका मीनिंग समझ लेते हैं। कुछ लोग सोचते हैं कि टीएम है तो इसका मतलब है trademark मुझे मिला हुआ है और आर का मतलब है brand केवल रजिस्टर्ड है, लेकिन इसका मतलब कुछ और है। जब आप किसी भी नाम को रजिस्ट्रार के पास रजिस्टर होने के लिए भेजते हैं तो सबसे पहले चेक करने की बाद कि कहीं वो नाम किसी और व्यक्ति को दिया हुआ तो नहीं है, सबसे पहले आपको अलॉट होता है टीएम, मतलब trademark. इस मार्का से आप अपना व्यापार शुरू कर सकते हैं। ओवर द सर्टेन पीरियड अगर किसी व्यक्ति का ऑब्जेक्शन नहीं आता है, किसी और कंपनी का, किसी और brand का, कि भाई ये नाम तो हम इस्तेमाल कर रहे हैं, तब तक आपके पास टीएम रहता है। और जब ऑब्जेक्शन की पॉसिबिलिटी खत्म होती है तो आपका brand रजिस्टर्ड हो जाता है। सामान्यतः आप देखेंगे कि कोई भी नाम जब नया होता है ना, तो स्टार्टिंग में वो टीएम या आर जरूर लिखता है, और जैसे जैसे समय अवधि बढ़ती जाती है उसकी मार्केट में गुडविल बनती जाती है, लोगों को ये पता होता है कि एक बड़ा brand है, तो उस नाम से कोई व्यक्ति वैसे ही हिम्मत नहीं करता व्यापार खोलने की। जैसे आप लोग जानते हैं आज बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जो रजिस्टर्ड या trademark लिखते हैं, जैसे ज्ञान इंस्टीट्यूट है। 1999 में जब हमने ज्ञान इंस्टीट्यूट शुरू किया था तब एक वो सामान्य नाम था। जब हमने trademark के लिए अप्लाई किया तो 3 वर्ष का समय लगा हमें उस टीएम को रजिस्टर्ड में कन्वर्ट करने में, क्योंकि पहले प्रोसीजर कुछ डिफरेंट होता था, ऑनलाइन चीज़ों को सर्च नहीं किया जाता था।
आज काम करने का तरीका बिल्कुल अलग है। आज आप किसी भी brand के साथ देखेंगे कि कुछ ही समय में वो टीएम था और Register हो गया। जैसे गुलाब स्वीट है, हल्दीराम है, मैकडोनल्ड है, Mettas Lifestyle हमारी कंपनी है, इंटेल है, नेस्ले है, एडिडास है, प्यूमा है, पेप्सी है, हज़ारों ऐसे brand हैं जो रजिस्टर्ड हैं। अब ये रजिस्टर्ड का बेनिफिट क्या है और कैसे किया जाता है, इस विषय पर हम बात करने वाले हैं। देखिए, जो भी business आप कर रहे हैं, जो भी प्रोडक्ट या सर्विस में आप डील कर रहे हैं, वैसे सेम प्रोडक्ट और सर्विसेज देने वाले हजारों लाखों लोग ऑलरेडी आपके ट्रेड में हैं। तो ऐसे में उन लोगों से अपने आप को डिफ्रेंशिएट करने के लिए आपके पास एक नाम होता है। जैसे ये ए नाम है, ये बी नाम है, ये सी नाम है। ए नाम एक ट्रस्टेड brand है जिसकी वजह से लोग उस प्रोडक्ट को केवल नाम की वजह से खरीदना पसंद करते हैं। Same product, same quality, same finishes कोई और व्यक्ति भी बना रहा है लेकिन उसका सामान नहीं बिकता। जैसे गुलाब स्वीट जो स्वीट बना रहा है, वैसी स्वीट बहुत सारे स्वीट शॉप्स बनाते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनकी सेल गुलाब स्वीट के बराबर नहीं होती, क्योंकि गुलाब एक ट्रस्टेड नेम बन चुका है, एक brand बन चुका है। तो सबसे पहला बेनिफिट क्या होता है कि जब आप अपने brand को Register करते हैं तो कस्टमर के माइंड में आपके प्रति एक ट्रस्ट पैदा होता है और उसके माइंड में एक ऐसा ट्रस्ट होता है कि ये व्यक्ति हमें सही प्रोडक्ट, बढ़िया क्वालिटी, सेम फिनिशेस के साथ देने वाला है। मार्केट में आपकी गुडविल बनती है, प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन हो जाता है, क्योंकि सेम प्रोडक्ट बाकी लोग भी बना रहे हैं पर आपका प्रोडक्ट एक ब्रांडेड प्रोडक्ट के रूप में रिप्रेजेंट होता है। साथ ही साथ आपकी क्वालिटी को रिकॉग्निशन मिलता है कि भाई ये पर्सन पिछले इतने लंबे वर्षों से अपनी क्वालिटी को मेंटेन किए हुए है और क्वालिटी को अपग्रेड भी करता है। कहीं ना कहीं आपका एक एसेट क्रिएशन होता है। देखिए फ्रेंड्स, एसेट्स का मतलब केवल वो नहीं है जो टूल्स, मशीनरी, इक्विपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर आपके पास है। एसेट वो भी है जो आपकी गुडविल है, एसेट वो भी है जो आपका नाम है, क्योंकि आपके नाम के आधार पर तो आप पैसा कमा रहे हैं। और एक बार जब मार्केट में आपके नाम की गुडविल बन जाती है ना, तो आसानी से आप franchise network, dealership network, distributorship network और अपने brand को लीज पर देकर बहुत अधिक पैसा कमा सकते हैं। तो आपको ग्लोबल trademark मिल जाता है। और बड़ा बेनिफिट क्या होता है कि लोगों को अट्रैक्ट करना बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि लोग ट्रस्टेड brand के साथ काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं। ह्यूमन रिसोर्सेज को अट्रैक्ट करना भी आसान हो जाता है। हर व्यक्ति आज ये चाहता है कि मैं जहां जॉब करूं वो कोई ना कोई ब्रांडेड कंपनी हो, कोई ना कोई ब्रांडेड प्रोडक्ट सर्विसेज के साथ हम डील करें, ताकि बताना आसान हो, अपने आप को रिप्रेजेंट करना आसान हो। तो हज़ारों ऐसे बेनिफिट हैं जो एक business को brand Register कराने के बाद मिलते हैं। अब ये तो बात रही बेनिफिट्स के बारे में, लेकिन कई बार आपको कुछ ऐसे लीगल राइट भी मिलते हैं, रेमेडीज भी मिलती हैं जिसकी वजह से आपको अपने brand को Register कराना चाहिए। जैसे एक्सक्लूसिव राइट होता है, उस तरह के प्रोडक्ट पर कोई और दूसरा व्यक्ति उसी सेम नाम का इस्तेमाल नहीं कर सकता, सेम डिजाइन का इस्तेमाल नहीं कर सकता। कहीं ना कहीं आपको नाम के साथ साथ अपने brand के साथ एक प्रोटेक्शन भी मिलती है, क्योंकि आपने बड़ी मेहनत से अपने व्यापार को खड़ा किया है, अपनी क्वालिटी को बिल्ड किया है, मार्केट में गुडविल बनाई है, और कोई दूसरा व्यक्ति सेम ट्रेड सेम नाम से आपके ऐसा प्रोडक्ट बनाकर आपके प्रीमियम प्रॉफिट को कमाने का प्रयास करे तो आपको एक्सक्लूसिव प्रोटेक्शन राइट भी मिलते हैं। दूसरी बात, कोई भी व्यक्ति अगर डुप्लीकेसी करता है तो कानूनी प्रावधान भी आपके फेवर में होते हैं। आपकी एक ऐसी क्रिएटेड एसेट बनती है जो हमेशा आपको पैसा कमा कर देती है। साथ ही साथ आपके brand का यदि कोई इस्तेमाल करता है तो ना केवल आप उसको इस्तेमाल करने से रोक सकते हैं, बल्कि उस पर मानहानि का दावा करके उससे बहुत अधिक पैसा भी ले सकते हैं। अब यदि कोई व्यक्ति आपके नाम का प्रयोग करता है जबकि आपका नाम एक रजिस्टर्ड नाम है, तो कहा जाएगा कि उसने इन्फ्रिंजमेंट ऑफ your right किया है, आपके व्यापार के नाम के प्रयोग के अधिकार का उल्लंघन किया है, क्योंकि आप ही उसके मालिक हैं। लेकिन ये केवल तभी संभव है जब आप अपने brand को Register कराएंगे। साथ साथ प्रोटेक्शन के लिए सबसे पहले ये कॉस्ट एफिशिएंट इसलिए है क्योंकि सामने वाले व्यक्ति को पता है रजिस्टर्ड brand है, यदि इस्तेमाल किया तो मेरे प्रति कोई ना कोई कानूनी प्रावधान लगाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये तो बात रही लीगल Benefits की कि अगर आप अपने brand का trademark registration कराते हैं तो लीगल बेनिफिट आपको ये होते हैं। अब बात करते हैं कि प्रोसेस क्या है, किसी भी नाम को Register कराने से पहले हमें क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं और बाद में किस तरह से brand को रजिस्ट्रेशन की ओर ले जाते हुए अपने ट्रेड में उसका इस्तेमाल करना है। इसको समझाने से पहले मैंने आपसे एक प्रश्न पूछा था, पहले उसका जवाब आपको दे देता हूं। आप ड्राइविंग लाइसेंस अथॉरिटी पर गए और आपने कहा कि मुझे ड्राइविंग का लाइसेंस चाहिए, आपने अप्लाई किया, इंस्पेक्टर ने आपसे सवाल किया कि क्या आपको ड्राइविंग आती है, क्या आपने कभी वाहन चलाया है, और यदि आपने जवाब दिया हाँ चलाया है, तो समझ लीजिए आपने कानून का उल्लंघन किया है। क्योंकि ड्राइविंग लाइसेंस बनने से पहले आपको लर्निंग लाइसेंस बनवाना होता है ड्राइविंग का, मतलब आप लर्निंग करने के लिए भी ऑथराइज नहीं है, आप किसी भी वाहन को चलाने के लिए ऑथराइज नहीं है। जब तक आप लर्निंग लाइसेंस नहीं लेंगे तब तक आपको परमिट नहीं है कोई भी वाहन चलाने की। तो आपका जवाब होना चाहिए नहीं, पहले मैं लर्निंग लाइसेंस लूंगा और लर्निंग लाइसेंस मिलने के बाद लर्निंग ड्यूरेशन में पूरी लर्निंग कंप्लीट करके तब मैं गाड़ी चलाना सीखने के बाद री लाइसेंस के लिए अप्लाई करूंगा और तब मेरा लाइसेंस बनकर तैयार होगा। तो ध्यान रखिए, वो अधिकारी आपके ऊपर एक कानूनी एक्शन भी ले सकता है कि आपके पास लर्निंग लाइसेंस नहीं है, उसके बावजूद आपने गाड़ी को कैसे चलाया, इसके प्रति आपके ऊपर एक सजा बनती है, आपके प्रति एक कानून का उल्लंघन बनता है। फाइन, तो ये तो बात रही गाड़ी चलाने के बारे में। अब ये बात मैंने trademark के बीच में क्यों कही? बहुत सारे लोग अपने business में पहले business का एस्टेब्लिशमेंट कर लेते हैं, business की एक identity रख लेते हैं, नाम रख लेते हैं, पूरी मेहनत से कई वर्षों तक काम करते हैं। जब आप मेहनत कर रहे होते हैं ना, वो मेहनत किसी को दिखाई नहीं देती, लेकिन जैसे जैसे आपका नाम बाजार में फैलने लगता है, जैसे जैसे वो प्रचार बढ़ने लगता है, आपकी गुडविल बढ़ने लगती है, कोई ना कोई ऑब्जेक्शन आता है कि ये रजिस्टर्ड brand तो मेरा है, आप इसका उल्लंघन कर रहे हैं, आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, अब आपको मुझे मुआवजा देना पड़ेगा। ऐसी समस्या ना आए उससे पहले ठीक वही काम करना है जो ड्राइविंग करने से पहले आपको करना है, लर्निंग लाइसेंस। इसका मतलब अपने व्यापार में यदि आप कोई भी नाम Register कराना चाहते हैं, brand लेना चाहते हैं, तो पहले व्यापार शुरू ना करें, पहले नाम का निर्धारण करें। तो आइए बात कर लेते हैं कि किस तरह से trademark का रजिस्ट्रेशन कराया जाना चाहिए किसी भी व्यापार को शुरू करने से पहले, किसी भी नाम से व्यापार को शुरू करने से पहले। तो सबसे पहला स्टेप क्या है कि जो भी नाम आपके जहन में, आपके ख्याल में, आपके माइंड में आए, उसको trademark अथॉरिटी से सर्च करा लें कि क्या ये नाम कहीं किसी व्यक्ति के नाम पर Register तो नहीं है। यदि हाँ, तो वो नाम हम नहीं लेंगे क्योंकि आगे भविष्य में हमारी प्रॉब्लम आ सकती है, ऑब्जेक्शन आ सकता है। तो पहला काम हुआ नाम को सर्च कराने का। दूसरा, जब नाम सर्च हो जाए कि ये नाम अवेलेबल है तो आप फाइल करेंगे एक एप्लीकेशन कि मैं फला फला कंपनी, एबीसी कंपनी, और मेरा व्यापार ये है, मेरा प्रोडक्ट ये है, और इस प्रोडक्ट को इस क्लासिफिकेशन के अंतर्गत मैं Register कराना चाहता हूं। जैसे ही आप एप्लीकेशन फाइल करके सबमिट करेंगे तो एग्जामिनेशन प्रोसेस लगभग तीस दिन का होता है। उसके बाद में आपको trademark मिल जाएगा और trademark मिलने के बाद वो नाम पब्लिश कर दिया जाएगा उनके trademark एप्लीकेशन के साथ साथ उस डायरेक्टरी में। जब publication of trademark application complete हो जाएगा ना, तो उसके बाद अगर कोई भी व्यक्ति ऑब्जेक्शन करता है तो विद इन फोर मंथ अगर वो ऑब्जेक्शन करता है तो ऑब्जेक्शन के अगेंस्ट आप उसको नोटिस का जवाब देंगे कि भाई आपका ऑब्जेक्शन है, आपका ट्रेड मैच नहीं करता, आपका डिजाइन मैच नहीं करता, आपका प्रोडक्ट मैच नहीं करता। तब यदि वो व्यक्ति सेटिस्फाई होता है और आपको अलाउ करता है तो आप उस trademark को लेने के लिए एलिजिबल होते हैं। विद इन सेवन डेज आपको रजिस्टर्ड trademark मिल जाएगा। जहां आप टीएम लिखते थे, अब आपको सर्कल में आर लिखने की परमिशन मिल जाएगी। फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, किसी भी brand को रजिस्ट्रेशन केवल दस साल के लिए मिलता है। दस साल बाद आपको अपना brand फिर से रिन्यू कराना होगा और ये प्रोसेस जब तक चलता रहेगा जब तक आप उस नाम को जीवित रखेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी business को सिस्टमेटिक तरीके से करना चाहते हैं ना, तो सबसे पहले trademark के लिए जरूर अप्लाई करें। इससे संबंधित आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो आप मेरी टीम को कांटेक्ट करें। रिक्वेस्ट ये है कि सुबह ग्यारह बजे से शाम छह बजे के बीच में कॉल करें। कई लोग रात को दो दो बजे, तीन तीन बजे कॉल करते हैं और फिर कहते हैं कि हमारी कॉल अटेंड नहीं होती। तो मेरा रिक्वेस्ट है कि within the duration, within the time आप इस नंबर पर कॉल करें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।